हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगर आप भी बिहार में जो है किसी प्रकार की उद्योग लगाना चाहते हैं तो आपको जो है मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत जो है 10 लाख रुपए तक का जो लोन है उपलब्ध करवाया जाता है, जिसमें से 5 लाख रुपए तक जो है सब्सिडी आपको उपलब्ध करवाया जाता है। अब ऐसे में आप सभी जानते हैं कि इसका जो पैसा है बजट के अकॉर्डिंग ही आपको दिया जाता है, जितना इसका बजट होता है उसके हिसाब से ही आपको यहाँ पे पैसे मिलते हैं। तो इसके लिए मैंने जो एक वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया था कि आपके पास क्या-क्या पात्रता होनी चाहिए, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होनी चाहिए और साथ ही साथ किस प्रकार से आपको लोन मिलता है, किस तरह से आपको वापस करने होते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको क्या देना पड़ता है और किस तरह से सब्सिडी वगैरह वगैरह आपको मिलता है। उस वीडियो को आप नहीं देखे हैं तो मैं आपको सलाह दूंगा कि एक बार उस वीडियो को चेकआउट कर लेना, यहाँ पे देखने को मिलेगा, या फिर नीचे भी हमने लिंक दे दिया हुआ है जिसके माध्यम से जाकर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं। उसमें हमने जो है डिटेल्स में बात किया हुआ है, तो आप उसको देख लेना। तो अभी जो है इसका जो बजट है उसको निर्धारित कर दिया गया है। 2024-25 में जो भी लोग फॉर्म को भरेंगे तो उनको जो है इसी बजट के अकॉर्डिंग जो है पैसे यहाँ पे दिए जाएंगे। तो क्या कुछ बजट है, इसमें कई प्रकार के स्कीम होते हैं जिसकी बात हम आगे करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करेंगे। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने मेरा जो व्हाट्सएप चैनल है उसको ज्वाइन नहीं किया हुआ है या फिर Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, प्लीज़ जाकर उसको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आप लोग ज्वाइन नहीं कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपको वहाँ पे अपडेट नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, या फिर वीडियोज़ का भी लिंक आपको नहीं मिल रहा है, तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि सबसे पहले अपडेट वहाँ पर करने की हम कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत आप सभी जानते हैं कि आपको जो है 10 लाख रुपए तक का जो है लोन मिलता है और उसमें से 5 लाख रुपए सब्सिडी होता है और बाकी जो पैसे होते हैं 84 किस्त में आपको सरकार को वापस करने होते हैं। अब इसमें जो है भाग लेने के लिए आपको सबसे पहले ऑनलाइन फॉर्म को भरना होता है और फॉर्म को भरने के लिए कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज और पात्रता होती है जिसकी जानकारी हमने ये वाला वीडियो में बात किया हुआ है। तो फॉर्म को भरने के बाद क्या होता है कि कंप्यूटर के माध्यम से आपका सिलेक्शन किया जाता है और सिलेक्ट हो जाने के बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करके आपका जो भी पैसे है आपके खाते में 3 किस्तों में ट्रांसफर की जाती है, जिसके माध्यम से जो भी परियोजना होता है, जो कि लिस्ट इन्होंने दिया हुआ है, उस लिस्ट में से कोई ना कोई एक परियोजना के क्षेत्र में अपना रोजगार करते हैं, यानी कि बिजनेस करते हैं और उसको सही ढंग से चलाते हैं, अपना जो है एक ग्रोथ लाते हैं अपने जीवन में, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि अभी जो है इसमें कई प्रकार के स्कीम होते हैं, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभी जो है अल्पसंख्यक जो उद्यमी योजना को भी इसमें जोड़ा गया है। पहले की हम बात करें तो इसमें जो है एस सी एस टी उद्यमी योजना के तहत आपको लोन दिया जा रहा था, जिसमें जो भी एस सी एस टी से आते हैं उनको दिया जाता था। युवा उद्यमी में जो भी बीसी कैटेगरी से हैं और जो जनरल कैटेगरी के जो युवा हैं उनको जो है लाभ दिया जाता है। और जो यहाँ पे अनुसूचित सॉरी अत्यंत पिछड़ा वर्ग उद्यमी योजना के तहत जो भी अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि ईबीसी से आते हैं उनको जो यहाँ पे लोन उपलब्ध कराया जाता है। और इसमें जो महिला होती है उनको जो है आप सभी जानते हैं कि महिला जो महिला जो है युवा उद्यमी को यहाँ पे प्रकार से जो है लोन दिया जाता है और उनको अलग अलग कैटेगराइज वाइज जो है स्कीम तैयार किया गया है, जिसके माध्यम से यहाँ पे उनको पैसे दिए जाते हैं। तो अभी आप यहाँ पे देखेंगे S T S T S C S T या फिर अति पिछड़ा वर्ग या फिर जो आपका अल्पसंख्यक है या फिर युवा उद्यमी है, उन सभी के लिए देखेंगे ना तो 660 करोड़ रुपये यहाँ पे इस बार बजट में पेश किया गया है, जिसके माध्यम से जो भी एस सी एस टी है, कोई ई बी सी है या फिर कोई जर्नल है या फिर कोई बी सी है या फिर कोई अल्पसंख्यक है, उन सभी को जो है 660 करोड़ रुपए में से ही यहाँ पे लोन दिया जाएगा, जिसके माध्यम से अपना बिजनेस कर पाएंगे। और इसमें आप देखेंगे तो स्पेशल जो महिलाओं के लिए जो महिला युवा उद्यमी स्कीम है उसके माध्यम से ढाई सौ करोड़ रुपये जो है जारी किए गए हैं केवल जो है महिलाओं को यहाँ पे लाभ देने के लिए। तो कहीं ना कहीं महिला पे ज़्यादा जोर दिया गया है। तो ऐसा कोई महिला है जो कि अपना खुद का उद्यम करना चाहती है, खुद का रोजगार करनी चाहती है, तो उसको जो है ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिट मिलने वाला है। बहुत ही ज़्यादा महिलाओं का जो है सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है, क्योंकि केवल उनके लिए ढाई सौ करोड़ रखा गया है। तो कहीं ना कहीं एक बड़ा बजट है और इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे लाभ मिलने वाला है। अब यहाँ पे आप में से काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि इसका जो है फॉर्म कब फिलअप होगा, तो इसका जो फॉर्म है ना सितंबर के हो सकता है कि अंत में फिल करने की संभावना है, क्योंकि प्रीवियस साल आप देखेंगे तो सितंबर में ही आई थिंक फॉर्म को फिल किया गया था। इस साल भी अनुमान लगाया जा रहा है कि सितंबर के अंत तक जो है इसका पोर्टल खोला जाएगा, जिसके माध्यम से आपको फॉर्म को भरना होगा। तो फॉर्म को भरने के लिए आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होनी चाहिए और साथ ही साथ क्या पात्रता होती है, इसके लिए हमने इस वीडियो में बात किया हुआ है, तो इसको आप चेकआउट कर लेना। बाकी हमने बजट के रिगार्डिंग आपको जानकारी दे दी है कि आपका जो है कितना कौन से स्कीम के तहत बजट रखा गया है, जो कि आप यहाँ पे देख भी रहे होंगे I P R D के द्वारा इसको रिलीज किया गया है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।